गुड इवनिंग है Class-12 की प्यारे बच्चों। आज हम लोग चलेंगे जो हम लोग का Vistas में चौथा चैप्टर है the enemy. आज हम लोग इस चैप्टर की सभी Word Meanings को देखेंगे। मींस इस चैप्टर में जितनी भी सिंपल या टफ वर्ड मीनिंग है आज की इस क्लास में उन सभी वर्ड मीनिंग को कवर करेंगे। और इस सेशन का हम लोग का इंग्लिश में टारगेट है 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाना, इसलिए आपकी जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है। जितनी भी इंपॉर्टेंट क्लासेस आपको यूट्यूब पर दी जा रही हैं आप सभी क्लासेस को अटेंड करोगे, किसी भी क्लास को आप मिस नहीं करोगे। और अभी तक जितनी भी इंपॉर्टेंट क्लासेस हो चुकी हैं, यदि उनमें से आपकी कोई भी क्लास छूटी हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहां पर आपको इंग्लिश Class-12 इंपॉर्टेंट क्लासेस करके प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और उस प्लेलिस्ट में अभी तक जितनी भी क्लासेस चली हुई हैं सारी क्लासेस एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं, तो जहां से भी आपका छूटा हो आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। और जो भी बच्चे अभी तक पेड क्लास में एडमिशन नहीं लिए हुए हैं और यदि आप पेड क्लास में एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहां पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पे कॉल करके पेड क्लास में एडमिशन ले सकते हैं। बाकी प्यारे पूरा प्रोसेस की किस तरह से पेड क्लास में एडमिशन लेंगे, फीस स्ट्रक्चर क्या होगा, क्या-क्या चीजें इसमें आपको देखने को मिलेंगी, इसके बारे में विस्तार से क्लास के अंत में आपको बता दिया जाएगा। अब जल्दी से हम लोग आज की इस क्लास से कनेक्ट होते हैं। तो क्लास पे चलने से पहले जो भी प्यारे बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और Class-12 के सभी प्यारे बच्चों में वीडियो को शेयर कर दें। तो प्यारे बच्चों यहां पर देखिए ऊपर आपकी चैप्टर का नाम लिखा गया है the enemy करके लिखा गया है, और उसके नीचे देखिए एक तरफ आपका वर्ड मीन्स शब्द लिखा गया है और दूसरी तरफ उस वर्ड का मीनिंग मीन्स उस शब्द का अर्थ लिखा गया है। तो भैया हम लोग पहले वर्ड पे चलते हैं, देखते हैं पहला वर्ड क्या है। तो यहां पर देखिए आपके सामने पहला वर्ड है स्टेट। स्टेट मीन्स होता है स्थिति होता है, अर्थात कंडीशन होता है। और एक स्टेट का और हो तो अर्थ होता है राज्य होता है, लेकिन यहां पर शुरुआत में राज्य के संदर्भ में नहीं प्रयोग किया गया है। यहां पर शुरुआत में जो चैप्टर की शुरुआत में प्रयोग किया गया है वह स्थिति अर्थात कंडीशन के संदर्भ में प्रयोग किया गया है, इसलिए हमने यहां पर लिखी हुई स्टेट। स्टेट मीन्स हो जाएगा स्थिति हो जाएगा। दूसरी वर्ड मीनिंग आपके सामने है hand over. Hand over, hand over means होता है सौंप देना। जैसे कहते हैं ना हमने जो है इस चीज को जो है फलाना आदमी को हैंड ओवर कर दिए, तो हैंड ओवर मीन्स होता है सौंप देना होता है। तीसरी वर्ड मीनिंग आपके सामने है यंडर। यंडर मीन्स होता है वहां या फिर के सामने। यंडर मीन्स हो जाएगा वहां या फिर जो है हो जाएगा सामने हो जाएगा। चौथी वर्ड मीनिंग आपके सामने है stepping stones. Stepping, stepping stones means होता है पहला कदम, मींस फर्स्ट स्टेप जो आपका होता है उसी को बोलते हैं स्टेपिंग स्टोन्स बोलते हैं। तो भैया स्टेपिंग स्टोन्स मींस हो जाएगा पहला कदम हो जाएगा। पांचवी वर्ड मीनिंग आपके सामने है परफेक्टिंग। परफेक्टिंग मींस होता है सटीक बनाना, मींस एकदम एग्जैक्ट बनाना, कोई गलती ना रह जाना, मींस मेकिंग फॉल्टलेस, मींस कोई गलती न रह जाना, ऐसा बनाना, उसी को बोलते हैं परफेक्टिंग बोलते हैं। तो परफेक्टिंग मीन्स हो जाएगा सटीक बनाना हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है ट्रूप्स। ट्रूप्स मीन्स होता है सैनिक अर्थात सोल्जर। सोल्जर को क्या बोलते हैं? ट्रूप्स बोलते हैं। तो ट्रूप्स मीन्स हो जाएगा सोल्जर अर्थात सैनिक हो जाएगा।
अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है ड्रॉन। ड्रॉन मीन्स होता है ले आई। ड्रॉन मीन्स हो जाएगा ले आई, अर्थात टेकन के संदर्भ में यहाँ पर ड्रॉन का प्रयोग किया गया है, तो ड्रॉन मीन्स हो जाएगा ले आई हो जाएगा। और यही आपका ड्रा होता है। ड्रॉ मीन्स होता है मैच जो है अनिर्णित कोई चीज होता है जहां पर कोई डिसीजन नहीं निकलता है, वहां पर भी इसी का प्रयोग किया जाता है, मीन्स यही आपका वर्ड होता है। ठीक है, स्पेलिंग भी यही सेम होती है, तो लेकिन जो है वहां पर दूसरे के संदर्भ में प्रयोग किया जाता है, मींस अलग संदर्भ में प्रयोग किया जाता है, इसलिए वहां पर अर्थ अनिर्णित होता है, मींस कोई डिसीजन जब नहीं निकलता है तब जो है ड्रॉ का प्रयोग करते हैं। जैसे मैच इसमें करते हैं, मैच जब ड्रा हो जाती है, कोई जो है टीम नहीं जीतती है, तब जो है वहां पर ड्रा शब्द का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर भी वही है आपका ड्रा, स्पेलिंग वही है, लेकिन जो है अर्थ इसका अलग होगा। यहाँ पर जो अर्थ प्रयोग किया गया है वह ले आई के संदर्भ में प्रयोग किया गया है, मीन्स टेकन के संदर्भ में प्रयोग किया गया है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है मिस्ट। मिस्ट मीन्स होता है धुंध या कोहरा। धुंध या कोहरे को मिस्ट बोलते हैं, तो मिस्ट मीन्स हो जाएगा धुंध या कोहरा हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है रीथिंग। रीथिंग मीन्स होता है लिपटते हुए, मीन्स मूविंग अराउंड, मीन्स चारों तरफ जो है मूव करते हुए, वही हो जाएगा लिपटते हुए। रीथिंग मीन्स हो जाएगा लिपटते हुए। अगली वर्ड मीनिंग है आपके सामने अफेक्शनेटली। अफेक्शनेटली मीन्स होता है जो है स्नेहपूर्वक, मीन्स एकदम प्रेम पूर्वक। अफेक्शनेटली मीन्स हो जाएगा स्नेहपूर्वक अर्थात प्रेम पूर्वक, अर्थात लविंगली हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है लिटरली। लिटरली मीन्स होता है आपका एग्जैक्टली मीन्स बिल्कुल ठीक है। लिटरली मीन्स होता है एकदम एग्जैक्टली मीन्स बिल्कुल ठीक हो जाएगा। एग्जैक्टली नहीं कहते हैं कि एकदम सटीक जो है एकदम ठीक ठीक, तो ये आपका लिटरली का जो है मीनिंग हो जाएगा। अगला है आपका हेडलेसली। हेडलेसली मीन्स होता है लापरवाही से। हेडलेसली मीन्स हो जाएगा लापरवाही से, मीन्स केयरलेसली हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है ब्रेकर। ब्रेकर मीन्स होता है बड़ी लहर, बिग वेव। बड़ी लहर को ब्रेकर कहते हैं, मीन्स बिग वेव हो जाएगा। वेव मीन्स होता है लहर, बिग मीन्स हो जाएगा बड़ी लहर हो जाएगा, तो मीन्स ब्रेकर मीन्स हो जाएगा बिग वेव अर्थात बड़ी लहर हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है कर्ल्ड। कर्ल्ड मीन्स होता है चक्कर काटती हुई, means formed in circles, means जो चक्कर के रूप में जो आकृति बनती है उसी को कर्ल्ड बोलते हैं, मीन्स चक्कर काटती हुई हो जाएगा। अगला वर्ड मीनिंग आपके सामने है लीन्ड। लीन्ड मीन्स होता है झुकना या फिर झुक गए। यहाँ पर जो है, अ, अ, वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है, तो इसलिए यहाँ पर, अ, जो है अर्थ हो गया झुक गए। ठीक है, तो लीन्ड मीन्स हो जाएगा झुक गए अर्थात बेंट हो जाएगा। बेंट मीन्स भी होता है झुकना होता है ना, तो वही आपका अर्थ यहाँ पर हो गया। अगले बढ़, आगे बढ़ते हैं, सोलहवीं वर्ड मीनिंग पर बढ़ते हैं, देखते हैं सोलहवीं वर्ड मीनिंग क्या है, क्या है। तो यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे, आपके सामने सोलहवीं वर्ड मीनिंग है और सोलहवीं वर्ड मीनिंग है बेयर। बेयर मीन्स होता है खाली, ठीक है। बेयर फुटेड का प्रयोग किया गया था, आपने हाई स्कूल में पढ़ा होगा। बेयर फुटेड मीन्स नंगी पांव के संदर्भ में प्रयोग किया गया था। तो बेयर का जो है, अ, एक्चुअल मीनिंग क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा या फिर नंगा भी हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर खाली का खाली के संदर्भ में प्रयोग किया गया है। तो बेयर मीन्स हो जाएगा खाली अर्थात इम्पटी हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है स्पाइक्ड। स्पाइक्ड मीन्स होता है बेध जाना, मीन्स बेधी हुई। स्पाइक्ड मीन्स होता है बेधी हुई, मीन्स पियर्स्ड हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग है स्टेन। स्टेन मीन्स होता है चिथड़े, means torn clothes, clothes means जो फटे पुराने कपड़े होते हैं उसी को स्टे, स्टेन बोलते हैं। तो स्टेन मीन्स हो जाएगा चिथड़े अर्थात फटे पुराने कपड़े हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है टार्चर्ड। टार्चर्ड मीन्स होता है प्रताड़ित किया हुआ। टार्चर्ड मीन्स हो जाएगा प्रताड़ित किया हुआ, मीन्स जो है बहुत सारी कठिनाई, बहुत सारी जो है वेदना जो है किसी को जब दिया जाता है तो उसी को बोलते हैं टार्चर्ड उसे किया गया है। मीन्स जो है बहुत सारी वेदना, बहुत सारे उसे कष्ट दिए गए हैं, तो टार्चर्ड मीन्स हो जाएगा प्रताड़ित हो जाएगा, मीन्स गिवन, गिवन सफरिंग्स हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है स्ट्रक। स्ट्रक मीन्स होता है टकरा गई। स्ट्रक मीन्स होता है टकरा गई, मीन्स हिट होता है। स्ट्रक मीन्स टकरा जाना अर्थात हिट हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है स्क्रीन्ड। स्क्रीन मीन्स होता है ढक लेना। स्क्रीन मीन्स हो जाएगा ढक लेना, तो स्क्रीन मीन्स ढक लेना अर्थात कवर्ड हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है स्ट्रीव्ड। स्ट्रीव्ड मीन्स होता है आपका, स्ट्रीव्ड मीन्स होता है फैली हुई थी। स्ट्रीव्ड मीन्स हो जाएगा फैली हुई थी, मीन्स ले ओवर, चारों चारों तरफ जो फैली होती है उसी को स्ट्रीप बोलते हैं, तो स्ट्रीप मीन्स हो जाएगा फैली हुई थी। अगली वर्ड मीनिंग है डस्टेड। डस्टेड मीन्स हो जाएगा धूल हटाना। द डस्टेड मीन्स हो जाएगा धूल हटाना, means removed the dust, means धूल को जो हटाया जाता है उसी को डस्टेड बोलते हैं। तो डस्टेड मीन्स हो जाएगा धूल हटाया अर्थात जो है धूल को हटाना हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है रिपल्सन। रिपल्सन मीन्स होता है नापसंदगी, मीन्स डिसलाइक करना किसी को। रिपल्सन मीन्स हो जाएगा डिसलाइक हो जाएगा, मीन्स नापसंदगी, मीन्स पसंद ना करना आपका रिपल्सन होता है, डिसलाइक होता है। आगे बढ़ते हैं अगली वर्ड मीनिंग पे बढ़ते हैं, देखते हैं अगली वर्ड मीनिंग क्या है। तो यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे आपके सामने अगली वर्ड मीनिंग है, और जल्दी से सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक कर दें और सभी बच्चों में वीडियो को पहुंचा दें। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है लेटरिंग। लेटरिंग मीन्स होता है शब्द होता है, सिंपल सा जो है वर्ड्स हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग है इंटेंड। इंटेंड मीन्स होता है इरादा रखना, मीन्स हैव इंटेंशन, जो इरादा रखते हैं उसी को इंटेंड बोलते हैं, तो मीन्स हैव इंटेंशन हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग है फाउल। फाउल मीन्स होता है एक छोटी सी चिड़िया होती है, मीन्स अ स्मॉल बर्ड जो है आपकी होती है फाउल होती है। फाउल एक छोटी सी चिड़िया है, चिड़िया का नाम है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है मैटेड। मैटेड मीन्स होता है चटाई बिछा हुआ। मैटेड मीन्स हो जाएगा चटाई बिछा हुआ, means covered with mats. Covered with mats क्या हो जाएगा, मैटेड हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है फेच। फेच मीन्स होता है जाकर के आना। फेच, फेच मीन्स होता है जाकर के आना होता है, means go and bring, means जाकर के आना आपका फेच होता है। अगली वर्ड मीनिंग है अटर। अटर मीन्स होता है पूर्णतः। अटर मीन्स होता है पूर्णतः होता है अर्थात टोटली होता है, मीन्स जो है पूर्णतः के संदर्भ में अटर का प्रयोग करते हैं, इसे इंग्लिश में टोटली बोलते हैं। अगली वर्ड मीनिंग है मूव्ड।
ठीक है, अगली word meaning moved. Moved means हो जाएगा पिघला देना। यहाँ पर जो मूव्ड शब्द का प्रयोग किया गया है मेल्टेड के संदर्भ में प्रयोग किया गया है, तो मूव्ड मीन्स हो जाएगा पिघला दिया। अगली वर्ड मीनिंग है विटैलिटी। विटैलिटी मीन्स होता है जीवन शक्ति। जीवन शक्ति को विटैलिटी बोलते हैं। Means strength to live, means जीवन जीने की जो शक्ति होती है, जीवन जीने की जो चाहत होती है, उसी को विटैलिटी बोलते हैं। मीन्स जीवन शक्ति होता है, मीन्स स्ट्रेंथ टू लिव हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है नर्सरी। नर्सरी मीन्स होता है बच्चों का कमरा। जो बच्चों का कमरा होता है, चिल्ड्रंस रूम होता है, उसी को नर्सरी बोलते हैं। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है lead to the way. Lead to way, lead to the way means होता है आगे चली। Lead to the way means हो जाएगा आगे चली, means walked in front of. Walked in front of के संदर्भ में लीड दी वे का प्रयोग हम करते हैं, मीन्स आगे चली। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है कोर्टलेसली। कोर्टलेसली मीन्स होता है जो है आपका शिष्टता से, विनम्रता के साथ। कोर्टलेसली मीन्स क्या होता है? शिष्टता से अर्थात विनम्रता के साथ, मीन्स बहुत पोलाइटली हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है स्टबनेस। स्टबनेस मीन्स होता है हट होता है। मीन्स जो है कोई, जब कोई व्यक्ति जिद कर लेता है तो उसी को स्टबनेस बोलते हैं। तो स्टबनेस मीन्स होता है आपका हट होता है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है फियर्स। फियर्स मीन्स होता है भयंकर होता है, मीन्स वायलेंट। फियर्स मीन्स हो जाएगा भयंकर अर्थात वायलेंट हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है सस्टेन्ड। सस्टेन्ड मीन्स होता है कायम रखना। सस्टेन मीन्स होता है कायम रखना, मीन्स केप्ट गोइंग। ठीक है, सस्टेन मीन्स हो जाएगा केप्ट गोइंग अर्थात कायम, कायम रखना। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है बेंट। बेंट मीन्स होता है झुकना, मीन्स स्टॉप्ड हो जाएगा। बेंट मीन्स होता है झुकना होता है या फिर स्टॉप्ड हो जाएगा। तो ये आपके सामने जो है आपकी उनतालीस, उनतालीस नंबर की वर्ड मीनिंग हो गई। आगे बढ़ते हैं, आगे है नंबर फोर्टी है एक्सपोजर। एक्सपोजर मीन्स होता है खुला रहना, मीन्स ओपननेस, मीन्स खुला रहने को एक्सपोजर के संदर्भ में प्रयोग करते हैं। तो एक्सपोजर मीन्स हो जाएगा खुला रहना, मीन्स ओपननेस हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है be chilled. Be chilled means होता है ठंड लग जाना। बी चिल्ड मीन्स होता है ठंड लग जाना होता है, means get too cold, means जो है ठंड लग जाना आपका बी चिल्ड होता है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है श्रब्स। श्रब्स मीन्स होता है झाड़ियां। झाड़ियों के लिए हम श्रब का प्रयोग करते हैं, इसे इंग्लिश में और बसेस भी बोलते हैं। तो श्रब्स मीन्स हो जाएगा झाड़ियां अर्थात बसेस हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है कंसाइज। कंसाइज मीन्स होता है एग्जैक्ट, एकदम सटीक। कंसाइज मीन्स होता है एग्जैक्ट अर्थात सटीक होता है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है beard into. Beard into means होता है झांकना अर्थात लुक्ड इनटू हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है चोक्ड। चोक्ड मीन्स होता है गला रूध गया, ठीक है, थ्रोट गॉट ब्लॉक्ड मीन्स गला रूध जाने को चोक्ड बोलते हैं। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है leaped up. Leaped up means होता है उछलना या कूदना होता है। लीप्ड अप मीन्स हो जाएगा उछलना या कूदना हो जाएगा, मीन्स जम्प्ड हो जाएगा।
अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है रूथलेस। रूथलेस मीन्स होता है निर्दयी अर्थात क्रूएल। क्रूएल के लिए हम रूथलेस का प्रयोग करते हैं, तो रूथलेस मीन्स हो जाएगा क्रूएल अर्थात निर्दयी हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है स्टीयर। स्टीयर मीन्स होता है मूव मीन्स हिलना होता है। स्टीयर, स्टीयर मीन्स होता है हिलना अर्थात मूव होता है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है इंट्रिकेट। इंट्रिकेट मीन्स होता है सूक्ष्म या जटिल। सूक्ष्म या जटिल को इंट्रिकेट बोलते हैं, मीन्स माइन्यूट या कॉम्प्लेक्स इसे इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। अगली वर्ड मीनिंग है कंट्राडिक्टेड। कंट्राडिक्टेड मीन्स होता है विरोध किया गया। कंट्राडिक्टेड मीन्स हो जाएगा विरोध किया गया, मीन्स अपोज्ड हो जाएगा। कंट्राडिक्टेड मीन्स हो जाएगा अपोज्ड अर्थात विरोध किया हुआ हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है टिप। टिप मीन्स होता है नोक या पॉइंट। नोक या पॉइंट को हम टिप बोलते हैं। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है कार्डिनल। कार्डिनल मीन्स होता है सबसे बड़ा, मीन्स चीफ, जो सबसे बड़ा होता है उसे कार्डिनल बोलते हैं। तो कार्डिनल मीन्स हो जाएगा आपका सबसे बड़ा हो जाएगा। अगला है प्रिसाइज। प्रिसाइज मीन्स होता है एग्जैक्ट या सटीक होता है। प्रिसाइज मीन्स होता है एग्जैक्ट या सटीक होता है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है गट्स। गट्स मीन्स होता है अतड़ियां या फिर आंत होता है, ठीक है। गट्स मीन्स हो जाएगा आंत हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है थ्रस्ट। थ्रस्ट मीन्स होता है घुसा देना अर्थात पुश्ड हो जाएगा, ठीक है। थ्रस्ट मीन्स होता है घुसा देना अर्थात पुश्ड हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है अप्लाइज। अप्लाइज मीन्स होता है माफी मांगना, means ask pardon. Ask pardon means हो जाएगा अप्लाइज हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है फेड। फेड मीन्स होता है खाना खिलाया, मीन्स गिव फूड हो जाएगा। खाना खिलाने के संदर्भ में हम फेड का प्रयोग करते हैं। अगली वर्ड मीनिंग है वाचफुल। वाचफुल मीन्स होता है चौकन्ना, मीन्स अलर्ट होता है। वाचफुल, वाचफुल मीन्स होता है चौकन्ना अर्थात अलर्ट होता है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है मार्ड। मार्ड मीन्स होता है खराब कर देना, मीन्स स्पॉइल्ड हो जाएगा। मार्ड मीन्स हो जाएगा खराब कर देना अर्थात स्पॉइल हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग है आपके सामने कंडेम्ड। कंडेम्ड मीन्स होता है दोषी पाया जाना। दोषी पाए जाने के लिए हम कंडेम शब्द का प्रयोग करते हैं, मीन्स फाउंड गिल्टी हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग है इंपल्सिव। इंपल्सिव मीन्स होता है भावनाओं के बहाव में, जो भावनाओं के बहाव में बातें कही जाती हैं वही आपका इंपल्सिव होता है, मीन्स इमोशनल होता है। इंपल्सिव मीन्स हो जाएगा इमोशनल अर्थात भावनाओं के बहाव में। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है डिसमेड। डिसमेड मीन्स होता है सैड अर्थात दुखी होता है। डिसमेड मीन्स हो जाएगा सैड या दुखी हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है ग्रीविंग। ग्रीविंग मीन्स भी होता है आपका सैड या दुखी होता है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है एग्जॉस्टेड। एग्जॉस्टेड मीन्स होता है थकी हुई अर्थात टायर्ड। टायर्ड के संदर्भ में हम एग्जॉस्टेड शब्द का प्रयोग करते हैं। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है डिस्ट्रेस। डिस्ट्रेस मीन्स होता है परेशानी या चिंता। परेशानी या चिंता के संदर्भ में हम डिस्ट्रेस शब्द का प्रयोग करते हैं। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है स्टैंड। स्टैंड मीन्स होता है सहन करना। स्टैंड मीन्स होता है सहन, मीन्स बियर करना, सहन करना। सहन करना मीन्स हो जाएगा स्टैंड हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है अनयूजुअल। अनयूजुअल मीन्स होता है अनोखा, मीन्स यूनिक।
यूनिक को हम अनयूजुअल बोलते हैं, मीन्स अनोखा हो जाएगा, अनयूजुअल हो जाएगा। ओवरवेलमेड, अगली वर्ड मीनिंग है ओवरवेलमेड। ओवरवेलमेड मीन्स होता है अभिभूत होना। ओवरवेलमेड मीन्स हो जाएगा अभिभूत होना, मीन्स जो है पूरी तरह से खोई हुई होना। अगली वर्ड मीनिंग है यानी। यानी मीन्स होता है जम्हाई लेते हुए, मीन्स गैपिंग हो जाएगा, मीन्स जम्हाई लेते हुए हो जाएगा यानी। अगला है आपके सामने रीजन। रीजन मीन्स होता है तर्क होता है, लॉजिक होता है, सिंपल सी बात है। रीजन मीन्स होता है कारण भी होता है और तर्क भी होता है, इसे इंग्लिश में लॉजिक बोलेंगे, ठीक है। अगली वर्ड मीनिंग है स्टिफ। स्टिफ मीन्स होता है हार्ड, कठोर, ठीक है। स्टिफ, स्टिफ मीन्स होता है हार्ड या कठोर होता है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है ग्रिपिंग। ग्रिपिंग मीन्स होता है पकड़े हुए। ग्रिपिंग मीन्स हो जाएगा पकड़े हुए हो जाएगा, मीन्स होल्डिंग हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग है डायरेक्टेड। डायरेक्टेड मीन्स होता है निर्देशित किया। डायरेक्टेड मीन्स हो जाएगा निर्देशित किया, मीन्स इंस्ट्रक्टेड हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है ड्रिपिंग। ड्रिपिंग मीन्स होता है आपका टपकती हुई, मीन्स फॉलिंग इन ड्रॉप्स, टपकती हुई के संदर्भ में हम ड्रिपिंग शब्द का प्रयोग करते हैं। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है लीप्ड। लीप्ड मीन्स होता है जम्प्ड अर्थात उछल पड़ना। लीप्ड मीन्स हो जाएगा जम्प्ड अर्थात उछल पड़ना हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है विटी। विटी मीन्स होता है आपका थका हुआ, थका हुआ का विटी बोलते हैं, मीन्स टायर्ड हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग है runs out. Runs out means होता है समाप्त हो जाना अर्थात एंड हो जाना। रन्स आउट मीन्स हो जाएगा समाप्त हो जाना अर्थात एंड हो जाना। अगला है इंस्टेंट। इंस्टेंट मीन्स होता है तुरंत होता है, means at that moment, means उसी क्षण की बात होता है, मीन्स इंस्टेंट उसके लिए प्रयोग करते हैं। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है रैप्ड। रैप्ड मीन्स होता है आपका जो है लपेट दिया। रैप्ड मीन्स हो जाएगा लपेट दिया अर्थात कवर्ड हो जाएगा, ठीक है। रैप्ड, रैप्ड मीन्स हो जाएगा कवर्ड हो जाएगा, लपेट दिया। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है क्रॉस। क्रॉस मीन्स होता है एंग्री, मीन्स क्रोध होता है। क्रॉस मीन्स हो जाएगा एंग्री, एंग्री मीन्स हो जाएगा क्रोध हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग है स्वीयर। स्वीयर मीन्स होता है शपथ खाना, टेक ओथ। शपथ खाने को स्वीयर का प्रयोग, स्वीयर शब्द का प्रयोग करते हैं, means take oath, take in oath means शपथ लेना, शपथ खाना। अगला है ट्विलाइटेड। ट्विलाइटेड मीन्स होता है धुंधले, धुंधला से घिरा हुआ, मीन्स धुंध से घिरा हुआ। ट्विलाइटेड मीन्स हो जाएगा धुंध से घिरा हुआ, means having a faint light, जहां पर धुंधली धुंधला प्रकाश होता है वहां पर ट्विलाइटेड शब्द का प्रयोग किया जाता है। अगला है इंसिस्टेंट। इंसिस्टेंट मीन्स होता है डिटरमाइंड, मीन्स आग्रही होता है। डिटरमाइंड मीन्स आग्रही होता है। अगली वर्ड मानी, वर्ड मीनिंग आपके सामने है डिस्पाइज्ड। डिस्पाइज्ड, डिस्पाइज्ड मीन्स होता है घृणा की, मीन्स हेटेड हो जाएगा। डिस्पाइज्ड मीन्स होता है घृणा करना या हेटेड हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है रिपल्सिव। रिपल्सिव मीन्स होता है हेटफुल या घृणास्पद। घृणास्पद या हेटफुल, हेटफुल के लिए हम रिपल्सिव शब्द का प्रयोग करते हैं। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है हैगर्ड। हैगर्ड मीन्स होता है दुबला पतला, अर्थात जो है lean and thin. Lean and thin को, थिन के लिए हम हैगर्ड शब्द का प्रयोग करते हैं। अगली वर्ड मीनिंग है स्पॉट। स्पॉट मीन्स होता है निशान होता है।
आगे बढ़ते हैं, अगली वर्ड मीनिंग है कंसर्न। कंसर्न मीन्स होता है चिंता, ठीक है, कंसर्न, कंसर्न मीन्स हो जाएगा चिंता हो जाएगा। अगली वर्ड मीनिंग है कैजुअल। कैजुअल मीन्स होता है आकस्मिक होता है, कहते हैं ना कैजुअल ढंग से आ गए मीन्स आकस्मिक रूप से आ गए, तो, अ, कैजुअल मीन्स होता है आकस्मिक होता है। अगली वर्ड मीनिंग आपके सामने है विस्पर्ड। विस्पर्ड मीन्स होता है बुदबुदाना, मीन्स धीमी आवाज में कुछ कहना आपका विस्पर्ड होता है। तो भैया ये आपकी 90 वर्ड मीनिंग हो गई इस चैप्टर की। तो बहुत सारी वर्ड मीनिंग है, अगर हम लिखाते तो लगभग तीन सौ से, तीन सौ से 400 वर्ड मीनिंग हो जाती, लेकिन हमने सभी वर्ड मीनिंग को इसलिए नहीं लिए हुए हैं क्योंकि जब हमने इस चैप्टर का हिंदी एक्सप्लेनेशन बताया हुआ है तो उसमें हमने एक एक वर्ड की मीनिंग बताए हुए हैं, सारी चीजों को एकदम विस्तार से बताए हैं, कोई भी वर्ड मीनिंग उसमें नहीं छूटा हुआ है। तो इसलिए जो है आप यार इस चैप्टर की हिंदी एक्सप्लेनेशन की जो 6 घंटे की क्लास हुई है उस 6 घंटे की क्लास को अटेंड करना, सारी चीजें सारे कॉन्सेप्ट आपको अच्छी तरह से वहां से समझ में आ जाएंगे। जो भी वर्ड मीनिंग आपकी छूटी हुई होगी वो सभी वर्ड मीनिंग वहां पर आपको बताया होगा, बताया गया होगा। तो भैया ये आपका जो है आज की एक क्लास हो गई। उम्मीद करते हैं सभी प्यारे बच्चों को ये क्लास पसंद आई होगी, कहीं किसी भी प्यारे बच्चों को कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। अगर कोई दिक्कत हुई हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, आपके सवाल का जवाब दे दिया जाएगा। तो भैया ये आज की क्लास हो गई। एक बार जल्दी से सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक कर दें, सभी बच्चों में वीडियो को शेयर कर दें। बाकी जो है एक बार बता देते हैं कि पेड क्लास में कैसे एडमिशन लेंगे, क्या-क्या चीजें आपको पेड क्लास में देखने को मिलेंगी, उसके बाद क्लास की समाप्ति करेंगे। तो यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे पेड क्लास की फैसिलिटीज लिखी गई हैं, मीन्स पेड क्लास में आपको क्या-क्या चीजें देखने को मिलेंगी। तो पेड क्लास में आपका इंग्लिश का कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, मींस ग्रामर प्लस लिटरेचर पूरी तरह से कंप्लीट कराया जाएगा। डेली आपको क्लास का पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा। डेली आपकी 1 घंटा की डाउट सेशन की क्लास होगी। टेस्ट आपका वीकली और मंथली होता है होगा, और मंथली वाले टेस्ट के साथ आपको प्राइस देखने को मिलता है। ऑल सीरीज प्रैक्टिस कराया जाएगा, मीन्स एग्जाम के पहले जितनी भी सीरीज मार्केट में आ जाएंगी उन सभी सीरीज का प्रैक्टिस कराया जाएगा। मॉडल पेपर रिवीजन सीरीज, फटाफट रिवीजन सीरीज, अंतिम प्रहार श्रृंखला, ये सारी चीजें आपको पेड क्लास में देखने को मिलेंगी। और इस पेड क्लास का टारगेट है आपको इंग्लिश में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स के लिए पूरी तरह से तैयार करना। और फीस प्यारे सभी बैच के लिए फीस समान है, केवल 499 रुपए है। और पेमेंट आप कैसे करोगे, आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, भीम ऐप, इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट आप कर सकते हैं। और यदि आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर आपको पेमेंट करने हैं अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं। या फिर आपको यहाँ पर एक बैंक डिटेल दिया गया है, आप इस बैंक डिटेल का भी प्रयोग करके पेमेंट कर सकते हैं। या फिर आपको यहाँ पर कुछ क्यूआर कोड दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं।
या फिर आपको जो है हाँ, और पेमेंट करने के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेना है। उस स्क्रीनशॉट को आपको इसी seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया इसी नंबर पर आपको पेमेंट के स्क्रीनशॉट को व्हाट्सएप कर देने हैं। व्हाट्सएप करने के बाद आपको एक फॉर्म भेजा जाएगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करने होंगे। फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको 24 घंटे के अंदर ही पेड क्लास के ग्रुप का लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो वहां से आप क्लास से जुड़ जाएंगे। बाकी प्यारे अगर पेमेंट के रिगार्डिंग या फिर किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या हो तो आप इस इस नंबर पे चौबीसों घंटा कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, आपकी कॉल और व्हाट्सएप का रिप्लाई किया जाएगा। तो भैया ये पूरा एडमिशन प्रोसेस हो गया। उम्मीद करते हैं सभी प्यारे बच्चों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, अब कोई दुविधा या कंफ्यूजन नहीं होगा, ऐसा उम्मीद करते हैं। और भैया अब यहीं पर क्लास की समाप्ति करेंगे। एक बार जल्दी से सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक कर दें और सभी Class-12 के बच्चों में वीडियो को शेयर कर दें। और जो भी प्यारे बच्चे चार सौ निन्यानवे रुपये अफोर्ड कर सकते हैं, बिल्कुल प्यारे बच्चे आप निसंकोच एडमिशन लेना, क्योंकि इसमें सारी चीजें एकदम बेहतरीन ढंग से प्रोवाइड की जा रही हैं। बाकी कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ क्लास की समाप्ति करेंगे। कोई नामुमकिन सी बात को मुमकिन करके देखा, खुद पहचान लेगा जमाना, भीड़ से तू अलग चल करके दिखा। तो इसलिए प्यारे बच्चों आपको अगर भीड़ से अलग चलना है तो आपको अच्छी खासी मेहनत करने की आवश्यकता होगी। अगर आप अच्छी मेहनत करोगे तभी आपके अच्छे मार्क्स आएंगे, और अच्छे मार्क्स जब आपके आएंगे तो जिले और प्रदेश में आपका स्थान प्राप्त होगा, तो आपका एक अच्छा नाम आपका होगा। तो यही सभी प्यारे बच्चों से उम्मीद करते हैं कि आप अपनी मेहनत में कोई कमी नहीं करेंगे। इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अन्य किसी इंपॉर्टेंट क्लास के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। लव you all प्यारे बच्चों।